हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने youtube चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेरे पास काफ़ी क्वेरीज आ रही थी शेयर मार्केट की इनकम को लेकर कि हम अपनी शेयर मार्केट की इनकम कहां पर दिखाएं अपनी ITR में और कौन सी ITR हमें फाइल करनी है। इस तरह की काफ़ी सारी क्वेरीज आई थी। इस वीडियो में मैं ट्राई करूंगा कि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा कन्फ्यूजन दूर हो जाएं और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं या जो भी क्वेश्चंस हैं वो सारे इसमें कवर हो जाएंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ITR 1 2 3 4 तीनों ही तीनों इंडिविजुअल के लिए ऑनलाइन अवेलेबल हैं, तो आप इसको ऑनलाइन ही फाइल करें। इसमें क्या है, डाटा का जो रेक्टिफिकेशन है वो एंड टू एंड हो जाता है और ये काफ़ी इजी प्रोसेस भी है ऑफलाइन यूटिलिटी के कंपैरिजन में, क्योंकि वो यूटिलिटी है काफ़ी अभी हैंग हो रही है, नहीं आई है, इसीलिए। तो आप अपना लॉगिन अगर नहीं बना हुआ है तो पहले क्रिएट कर लीजिए, उसके बाद क्रिएट करने के बाद लॉगिन आईडी पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर लेंगे और ई फाइलिंग पे इनकम टैक्स रिटर्न पे फाइल इनकम टैक्स रिटर्न पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पर आ जाएंगे। इस पेज के आगे बढ़ने से पहले हमें क्या करना है, हमें असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। तो असेसमेंट ईयर 21-22 हम यहाँ पर फाइल करने जा रहे हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए। तो 2021 के लिए सेलेक्ट करना है। ऑनलाइन और ऑफलाइन। ऑफलाइन में क्या होता है कि पहले आप ऑफलाइन यूटिलिटी से सेलेक्ट करके डाटा फीड करेंगे, उसके बाद जो जेएसएन फाइल है उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। मैं ऑनलाइन करूंगा तो मैं ऑनलाइन ही आपको बता रहा हूँ, तीनों फॉर्म ऑनलाइन अवेलेबल है। मैंने अलग अलग वीडियो भी बनाई है ITR 1 2 3 4 सबके ऊपर, आप जाकर मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि एसएससी जिनकी शेयर मार्केट से इनकम आती है, शेयर मार्केट से इनकम जो है वो अलग अलग टाइप की हो सकती है, वो हमें ITR में किस तरह से शो करनी है और कहाँ पर शो करनी है, उसके लिए फॉर्म्स अलग अलग दिए गए हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा ITR 1। तो जो ITR 1 है, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ITR 1 के लिए यहाँ पर इन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है individual being a resident having total income up to 50 lakh, having income from salary, house property, other sources and agriculture income up to 5000। तो यानी कि हमारा जो ITR 1 फॉर्म है वो हमारी शेयर मार्केट की इनकम को कवर नहीं करता है। शेयर मार्केट की इनकम के लिए आप ITR 1 फाइल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें नीचे दिया हुआ है कि एक इंडिविजुअल जो कि डायरेक्टर है किसी कंपनी में, या फिर आपने जो है अनलिस्टेड इक्विटी शेयर में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, या फिर आपका जो है सेक्शन 194 एन में टीडीएस कटा हुआ है, तो भी आप ITR 1 का यूज नहीं कर सकते। तो हम इससे बाहर हो गए। अब मैं ITR 4 दिखाता हूँ आपको। ITR 4 किसके लिए अवेलेबल है? मेरे पास सबसे ज्यादा क्वेरी आती है कि सर ITR 4 सिंपल है तो हम जो है ITR 4 फाइल कर लेते हैं शेयर मार्केट के लिए, तो वो गलत हो जाएगा। अगर आप ITR 4 फाइल करते हैं, पहली बात तो उसके अंदर जो है प्रिजम्पटिव इनकम के लिए ITR 4 को प्रोवाइड किया गया है और वो भी अप टू 50 लाख। यहाँ पर इन्होंने क्लियर लिखा है individual HUF firm other than LLP, LLP नहीं कर सकती बीइंग ए रेजिडेंट, रेजिडेंट जिसकी टोटल इनकम 50 लाख है and having income from business and profession which is computed under section 44 AD ADA AE। तो ध्यान दीजिएगा, जब हम शेयर मार्केट की इनकम से होने वाली इनकम को हम अपनी ITR में फाइल करते हैं तो वो इन तीनों सेक्शन में से कहीं पर भी कवर नहीं होती है। तो ये फॉर्म जो है वो इनएलिजिबल हो गया है, हम इस फॉर्म के अंदर अपनी रिटर्न को नहीं भर सकते हैं शेयर मार्केट की इनकम होने के बाद। शेयर मार्केट से तीन तरह की इनकम हो सकती है आपको। एक तो आपकी जो बिजनेस इनकम है, जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो बिजनेस इनकम आ जाती है। दूसरा, आप जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की इनकम आती है। और थर्ड में आपकी आती है जो आपको डिविडेंड मिलता है, तो डिविडेंड जो होता है वो आपकी अदर सोर्स की इनकम है। मैंने तीनों चीजें आपको बता दी है, तो ये ITR भी आपके लिए एलिजिबल नहीं है। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं ITR 2। तो क्या हम ITR 2 फाइल कर दें? तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आप शेयर मार्केट से इनकम अर्न करते हैं दो हेड के अंदर, एक कैपिटल गेन के हेड के अंदर और दूसरा आप अर्न करते हैं इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर। इट मीन्स आपकी जो शेयर मार्केट से इनकम हो रही है वो आपने इन्वेस्टमेंट पर्पज से की है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया है या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट किया है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आया, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आया। एक चीज ध्यान रखिएगा, जहां पर हम गेन की बात करेंगे वहां पर लॉस की भी बात करेंगे। तो अगर आपको शेयर मार्केट से किसी भी तरह से लॉस हुआ है ट्रेडिंग से या कैपिटल गेन से, तो भी आपको रिटर्न भरना मैंडेटरी है और उसके लिए ये ये फॉर्म आपके ऊपर अप्लाई होंगे। दूसरा, आप जो है डिविडेंड अर्न कर रहे हैं, दो इनकम तो आपकी आ गई। थर्ड, आपकी एक सैलरी है, आप हो सकता है गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो या जनरल किसी कंपनी में एम्प्लॉई हो, तो वो भी आपकी यहाँ पर कवर होगी। तो ITR 2 बेसिकली एक फॉर्म है जो इंडिविजुअल और HUF के लिए बनाया गया है, जिनकी बिजनेस या प्रोफेशन से कोई इनकम नहीं है। तो जो ये फॉर्म है ITR 2, ये आपकी इनकम कवर करता है, सैलरी की इनकम को कवर कर लेगा, इनकम फ्रॉम जो हाउस प्रॉपर्टी इनकम है वो कवर करता है, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन ये कवर करता है, और आपकी अदर सोर्सेज की इनकम। तो यानी कि चार हेड से होने वाली इनकम को ये कवर कर लेता है। केवल एक पांचवा हेड बचता है जिसके लिए हमें ITR 3 फाइल करनी होगी। तो आपका जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि सर हम ITR 3 ही क्यों फाइल करें, क्योंकि मैक्सिमम केस में मेरे पास ये आता है क्वेश्चन कि सर मेरी ट्रेडिंग इनकम है और मुझे थोड़ा सा लॉस हो गया है उसमें, या थोड़ी सी मेरे पास एक बार मैंने ट्रेडिंग कर ली थी तो मैं अब ITR 3 ना भर के मैं 2 या 4 फाइल कर लूँ तो वो गलत हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन की वैल्यू है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्रांजेक्शन की वैल्यू एक रुपये भी हो सकती है, 1 लाख भी हो सकती है, 10 लाख भी हो सकती है, वो वैल्यूएबल नहीं है। अगर आपने फॉर्म ही गलत फाइल कर दिया तो आपकी इनकम भी जो है गलत तरीके से कंसीडर की जाएगी, ITR डिफेक्टिव भी हो जाएगी और उसके बाद जो है नोटिस आने के चांसेस भी ज्यादा होते हैं कि आपने अपनी इनकम को हाइड किया है। तो इस इसलिए जब, अब आप ध्यान से सुनिएगा, जब आपकी शेयर मार्केट से होने वाली इनकम एक ट्रेडिंग इनकम है, ट्रेडिंग से आप इनकम अर्न कर रहे हैं, जैसे फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आप कर रहे हैं या फिर डेली ट्रेडिंग आप कर रहे हैं, इंटरडे ट्रेडिंग में आप जो है इनकम अर्न कर रहे हैं इनकम के साथ साथ, या फिर लॉस किया आपने, तो पिछले साल में, हम साल में बात करते हैं एक दिन या दो दिन की, कभी भी आपने एक बार भी अगर किया है तो फिर आपको जो वो इनकम या फिर जो लॉस हुआ है वो आप स्टेटमेंट डाउनलोड कर लेंगे। आपका जो भी ब्रोकर ब्रोकिंग जो भी अकाउंट होगा लाइक जीरोधा या फिर अदर जो भी फैसिलिटीज से आपने शेयर्स को जो है ट्रेड किया होगा, वहां से आपकी रिपोर्ट निकल जाएगी, वो ITR 3 में आपको फिल करने होंगे। तो ITR 3 जो है वो इनकम के पांचों हेड को कवर करता है, सैलरी को भी, कैपिटल गेन को भी, हाउस प्रॉपर्टी को, और इसके अलावा जो है आपका बिजनेस इनकम हो गया, और उसके अलावा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज को। तो एक ब्रॉड ITR 3 है। ITR 3 को भरने के लिए मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया कि ITR 3 हम किस तरह से भरें और ITR 3 को हम किस तरह से फाइल करें ताकि हमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो एक सैलरीड एम्प्लॉई है, उसने ट्रेडिंग की है और उसके कैपिटल गेन की भी थोड़ी सी इनकम है, तो उसके लिए ITR 3 अप्लाइड होगा। तो ये हमारा आज का कंप्लीट वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया कि अगर आप शेयर मार्केट से इनकम अर्न करते हैं, उसके अलावा साथ साथ आप कोई दूसरी इनकम भी अर्न कर रहे हैं, तो आपको कौन कौन से फॉर्म है जो कि आपको फाइल करने हैं और किस तरह से फाइल करने हैं, इसके लिए ऑलरेडी वीडियो है। नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि हमारे जो ITR के फॉर्म्स अंदर, उनके अंदर जो कॉलम्स होते हैं, वो कॉलम्स में आपको अपनी इनकम कहाँ फाइल करनी है, किस कॉलम के अंदर किस हेड में कितनी इनकम आपको डालनी है, इनकम किस तरह से डालनी है, उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड किया है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।